हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं अपने astro फ्रेंड के साथ jyotish disha satya ki raah। सत्य तो सत्य रहता है, उसको असत्य कब तक दबा सकता है। और इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं बताऊं, अन्य बहुत से लोग अब बहुत कुछ कहने लग गए हैं। कल एक अच्छे दिग्गज थे, वो भी थोड़ा सा कटाक्ष किए हमारे बृहस्पति वाले वीडियो पर। ना उन्होंने नाम लिया ना मैं नाम ले रहा हूं, लेकिन वो भी हमको फॉलो करने लग गए। हम भी कल उनको फॉलो किए। एक सब्सक्राइबर ने हमारे बताया हमको कमेंट्स में कि गुरुजी ऐसे ऐसे हुआ है, तो देखा थोड़ा सा। एक कहावत है कि कहे कि अब्बा जी अब्बा जान फफीम खाबे, कह धत ससुरा पहले अफीम कहे तो सिख। उन महोदय ने बृहस्पति के ऊपर वीडियो बनाया और बृहस्पति लिखना भी नहीं आया, बृहस्पति लिखे थे, बा और उसमें प्रा वाला आधार रा, बृहस्पति है। तो अब उस पर और क्या कहना, बात खत्म। बहरहाल बढ़ते हैं आगे। हम क्या हैं वो आपको पता है और कौन क्या है ये भी जनता जानती है। ये तो पब्लिक है, ये सब जानती है, वही अंदर क्या है बाहर क्या है। पब्लिक, आप जनता जनार्दन, माई बाप, तौलना आपको है। आप सब दूध पीते बच्चे नहीं हैं। You all are mature enough, no need to explain about any clarification किसी भी तरह के। बस एक हमने सिगुफा मार दिया कि अब क्या बताऊं मैं, इतने बड़े बड़े दिग्गज, इतने बड़े बड़े दिग्गज। अच्छा आप लोग एक बात बताइए, हम तो पापी को भी पापी नहीं कहते, बृहस्पति के कुछ कर्मों पर हमने पाप के क्वेश्चन मार्क्स खड़े किए थे। अगर आप लोग वीडियो को फिर से देखेंगे तो समझ में आएगा। बट कोई पूरा पूर्वाग्रह और दुराग्रह से ग्रसित होकर के जब हमारे तरफ कदम बढ़ाता है तो फिर वो मुंह की ही खाएगा। खैर, आते हैं आज का विषय, कैसे मिले मदद। हम अपने जीवन में देखिए, स्त्री और पुरुष के मिलन से इस जीवन का निर्माण होता है। मतलब एक को दूसरा मदद करता है। मदद पर दुनिया पूरी तरह से टिकी है, पूरी तरह से टिकी, चाहे वो खरबपति कोई हो, चाहे वो एक छोटा सा काम करने वाला दिहाड़ी मजदूर हो, हर किसी को किसी न किसी के सहारे की आवश्यकता होती है। मेरा विषय आज जो हमने लिया है वो कुछ ऐसे मामलों को प्रकाश में रख करके लिया है कि अक्सर ऐसा होता है, मैंने देखा कि पिता की मृत्यु के बाद अचानक से सब बदल जाते हैं, चाचा बदल जाते हैं, ताऊ बदल जाते हैं। जो सगे थे, जो बहुत करीबी थे, जिनकी मदद की आवश्यकता थी इस गाढ़े वक्त में जब पिता दिवंगत होते हैं, बट वो अचानक से पांव पीछे खींच लेते हैं, तमाम ऐसे कारण पैदा हो जाते हैं कि मदद नहीं मिलती है। जनरली तो ये कार्य ही बड़ा घृणित है कि जब किसी के सहारे की आवश्यकता हो तभी वो सहारा उससे दूर हो जाए। बहुत घृणित कार्य मैं इसको मानता हूं व्यक्तिगत तौर पर। बट आज हम आपको एक ऐसा प्रयोग बताने जा रहे हैं कि जब जिससे आपको जितनी मदद की आवश्यकता होगी वो मदद आपको मिल जाएगी, जितनी आवश्यकता होगी, जितना आप मदद चाहेंगे किसी से भी, उतनी मदद आपको मिलनी तय है, कंफर्म है। तो कितनी मदद की आवश्यकता है ये आज हम आपको बताते हैं। वो आपको समझना होगा, सब कुछ आपको समझना होगा कि किससे आपको कितनी मदद की आवश्यकता है। बहन से है, भाई से है, चाचा से है, ताऊ से है, पिता से है, मां से है। एक और बात, कुछ यूथ हमारे इस कार्यक्रम में जुड़े हैं, बार बार एक दो बातों के लिए बार बार पूछते हैं हमसे, गिड़गिड़ाते हैं, लिटरली गिड़गिड़ाते हैं कि please Acharya ji, please Guru ji, please Pandit ji, मनचाही शादी के लिए घर वाले मान नहीं रहे, कुछ उपाय बता दीजिए। देखिए, एक बात मैं आपको बताऊं, अगर भाग्य में है मनचाहे जगह पर रिश्ता तो बिना उपाय के भी होगा, और अगर भाग्य में नहीं है तो हम करोड़ों उपाय बता देंगे लेकिन आपको उसका लाभ नहीं मिल पाएगा।
तो भाग्य पे भरोसा करिए, प्रतीक्षा करिए। अगर कहीं से भी आपके जन्मांक में उस जगह पर विवाह के संकेत होंगे तो आपकी शादी हो जाएगी। उसके लिए किसी के उपाय की आवश्यकता नहीं है, ना किसी के आगे गिड़गिड़ाना है। हाँ, माता पिता का आशीर्वाद बहुत अनिवार्य होता है, तो आशीर्वाद आप माँ बाप का जरूर लीजिएगा। तो <clears throat> आपके जन्मांक में किसी भी प्रकार का दोष क्यों ना हो, मदद के योग अब बनने लग जाएंगे जब आप इस प्रयोग को पूरी तरह से कर ले जाएंगे। प्रयोग क्या है अब हम आपको बताते हैं। एक केले का छोटे सा, छोटा सा पत्ता ले लीजिएगा, छोटा सा केले का पत्ता लेना है। उस पत्ते पर गंगा जल छिड़कना है। गंगा जल के अभाव में सामान्य पानी में एक चुटकी हल्दी मिलाकर उसी पत्ते पर छिड़क दीजिए, अगर गंगा जल नहीं है तो। छोटा सा केले का पत्ता लीजिए, गंगा जल छिड़किए। गंगा जल नहीं है तो सामान्य पानी में एक चुटकी हल्दी मिलाकर थोड़ा सा दो चार बार छिड़क दीजिए। छिड़कने के बाद जिससे मदद लेनी है उस व्यक्ति का नाम अपनी इंडेक्स फिंगर से, तर्जनी अंगुली से काजल के द्वारा काजल हल्का सा लगाइए और उसी पत्ते पर लिख दीजिए। मान लीजिए नाम है श्याम, राम, संतोष, जो भी नाम है, एक पहला फर्स्ट नेम इंडेक्स फिंगर से हल्का सा काजल लगाकर, काजल चाहे डिब्बी वाला हो चाहे पेंसिल वाला हो, हाथ को काला करिए, इंडेक्स फिंगर को ब्लैक करिए और उस पत्ते पर लिख दीजिए। समझ गए इतना आप लोग? लिखने के बाद सात दूर्वा के टुकड़े इस पे रख दीजिए उसी पत्ते पर। दूर्वा पार्क वाली घास, जो पार्कों में घास है, ग्रीन ग्रास ऑफ पार्क, वो सात छोटे छोटे से टुकड़े रख दीजिए। धुल के रखिएगा, वैसे गंदा होता है, लोग उस पर पांव रख के टहलते हैं, धुल लेंगे तो साफ हो जाएगा। अब उसके सामने बैठिए और तीन बार, मात्र तीन बार बजरंग बाण का पाठ करिए। हनुमान जी का बजरंग बाण का पाठ करिए। बजरंग बाण का पाठ कठिन लगता हो तो एक विकल्प और हम दे देते हैं, ओम हंग हनुमतये नमः, ओम हंग हनुमतये नमः, ये आप एक माला जप लीजिए। आप लोग लिखने के लिए कहेंगे, वैसे कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन में लिख दूं मैं, लेकिन हम बोल रहे हैं इसको बार बार सुनिए और ऐसे उच्चारण करिए, ओम हंग हनुमतये नमः, इसका आप एक माला, तीन माला, पांच माला, सात माला, ग्यारह माला अपनी समय और श्रद्धा के हिसाब से मंत्र का जाप करिए। इसके बाद इस केले के पत्ते को फोल्ड कर दीजिए, चूंकि नाम लिखा है तो खुला ना रहे, और फोल्ड करके काले धागे से एक बार बांध लीजिए और शिवलिंग पर जाके रख आइए। काम आपका पूरा, और आप जिससे भी मदद लेना चाह रहे हैं उससे आपको मदद जरूर मिल जाएगी। बहुत शुक्रिया है, धन्यवाद। उम्मीद करते हैं कि आपको जरूर ये कार्यक्रम पसंद आएगा और आप लोग जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिए, जिससे जिसको भी मदद की आवश्यकता हो उससे उसको मदद जरूर मिले और परमपिता परमेश्वर की कृपा जरूर बनी रहे। फिलहाल के लिए हम अनुमति चाहेंगे। खुश रहें, पर, प्रसन्न रहें। कलकत्ता के अपॉइंटमेंट फाइनल हो चुके हैं। मुंबई, नागपुर, पूना, अहमदाबाद, इंदौर, जयपुर, लखनऊ, पटना, सभी शहरों में अपॉइंटमेंट लगातार चल रहे हैं। डेट्स पता चल जाएगी कार्यक्रम के लास्ट में, और उसके अलावा बाकी समय में अभी आप हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबको। नव वर्ष की बहुत सारी मंगल कामनाएं। ये नूतन वर्ष आप सबके लिए बहुत शुभ हो, ऐसे हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। नव वर्ष के विषय में जितनी सामग्री होनी चाहिए, हमने करीब 30 से 35 वीडियोस बना करके राशिगत तरीके से ब्लास्टिंग 2018 के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाया है। उसको आप लाइक करें, शेयर करें, हर एक अपने राशि के अनुसार से वीडियो देखें और वर्ष को अपने लिए फेवरेबल बनाएं। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद हमसे इतना प्यार करने के लिए। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.